हेलो हेलो दोस्तों, जय माता दी। मैं रूबी आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का ढेर सारा स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, एकदम मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मैं भी आप लोगों की दुआओं से बहुत अच्छी हूँ दोस्तों। और ये देखिए अभी हो रहा है दोपहर का टाइम है, तो दोपहर के करीब 12 बजे का टाइम हो रहा है। तो आज के vlog की शुरुआत हमने दोपहर के 12 बजे से कर लिया है। सबका खाना पीना हो गया था, दोपहर के जितने काम होते हैं ना दोस्तों सारे मैंने निपटा दिए थे। और निपटाने के बाद मैं आराम ही कर रही थी, लेकिन इन बच्चों ने मतलब कि आराम करने ही नहीं दिया। होता है ना बच्चों के अंदर जो मतलब उत्सुकता हो जाती है किसी चीज़ की, अगर उनको जानकारी हो गई तो फिर एकदम से जीने नहीं देते, परेशान करके रख देते हैं, ना लेटने देते और ना ही बैठने और ना ही मुंह में निवाला जाने देते हैं। कल मैंने इन लोगों से वादा कर लिया था कि मैं तुम लोगों को कल कोल्ड ड्रिंक मंगवाएंगे हम, और कोल्ड ड्रिंक में मैं ये मैंगो वाला ही मंगवाती हूँ दोस्तों, क्योंकि इसके अलावा मुझे और कोई पसंद ही नहीं आता है। तो इन लोगों से मैंने बोला था, तो इन लोगों ने कल बोला तो फिर कल मैं नहीं मंगवा पाई थी। मैंने कहा अभी पैसे नहीं है तो कल मंगवा देंगे। तो आज अभी दोपहर के मतलब 11 बजे से, सुबह के 11 बजे से ही लोगों ने मतलब तंग कर दिया था, मम्मी आपने कल बोला था मंगवाओ मंगवाओ। मैंने कहा हाँ ठीक है मंगवा देते हैं, पहले खाना पीना खा लेते हैं, आराम करते हैं, फिर दो ढाई तीन बजे मंगवा लेंगे तो सब लोग खाएंगे और दोपहर में कुछ खाना भी हो जाएगा, क्योंकि गर्मियों में इतना बड़ा दिन होता है तो दोपहर में भी कुछ चाहिए। लेकिन नहीं बाबा, हम एकदम से मतलब <laughs> मैं क्या बोलूँ बच्चों को। तीन हमारे बच्चे हैं और एक हमारी ननन की लड़की है जो माही के कपड़े पहनकर बैठी हुई हैं सामने, और माही और इनकी उम्र सेम है, बस डेढ़ महीने का फ़र्क है, बाकी चारों एक बराबर ही हैं। माही इतनी बड़ी है और परी है ये। तो यहाँ पे मानसी नाराज़ हो रही थी क्योंकि मुझे ये मैंगो वाला पसंद आता और मानसी को चाहिए था आ, को क्या बोलते स्प्राइट, मानसी को स्प्राइट चाहिए था। तो वो हम सब की राय एक थी पर मानसी की राय वो अलग थी। तो इसके लिए फिर मैंने कहा कि चलो मैंगो ही ले आओ, किसी तरह मना के मैं इसको पिला दूंगी।
हाथ से कह चख रही हूँ, उठा के पियो, सीधे पहले बैठो, पहले सीधे बैठो।
मम्मी देखो मुझसे मांग रहा है।
आप अपना पियो ना, दीदी का क्यों मांग रहे हो?
मेरा थोड़ा सा बता है।
क्या?
मेरा थोड़ा सा बता है।
तो पियोगे तो कम नहीं होगा। पियो सोना तुम अपना, परी तुम भी पियो। और कैसा है, मजा आया ना?
पहले ये पूरा पी लो, पहले ये पूरा ठीक मम्मा, मम्मा चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को आगे बढ़ाइएगा।
सब लोग वीडियो में बोल दो, सब लोग बोलो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब।
पहले ये पी ले।
आप भी बोलो, आप भी बोलो चैनल को सब्सक्राइब करो।
चैनल तो सब्सक्राइब करो।
<laughs> मानसी तुम बोलो।
मम्मा मम्मा मम्मा, तब ये पी लेती ना तब मैं पीऊंगा।
हाँ हाँ, दीदी को ललचवाओगे? हाँ
दोपहर के बाद दोस्तों सबका कोल्ड ड्रिंक वगैरह हो गया था, फिर हम सबने आराम किया और शाम के जब जो काम होते हैं वो भी मैंने कर ही लिए हैं। बाहर का जो कुछ भी था सारा कुछ हो गया, ब्लॉग नहीं रिकॉर्ड हो पाया था बाहर का, क्योंकि माही नहीं है ना, तो फिर अच्छे से ब्लॉग भी नहीं रिकॉर्ड हो पाता है। माही रहती है तो ब्लॉगिंग अच्छे से थोड़ा कर देती है, लेकिन मानसी और नैन्सी नहीं रिकॉर्ड करती है, इसलिए ट्राईपोड भी लगाना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बकरी जो है मेरा कैमरा वगैरह गिरा देती है, तो इसलिए दिक्कत हो जाती है। यहाँ पे बैठी हुई हैं पड़ोस की सासू माँ और मैं यहाँ पे उनसे बातें कर रही थी और बातें करते करते मैं यहाँ पे सब्जी भी काट रही थी। सब्जी तो सब्जी काट रही थी, आलू काट रही थी दोस्तों, लेकिन आलू की सब्जी नहीं बनेगी, आलू का कुछ और बनाने वाली हूँ मैं, तो वो चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ कि क्या बनने वाला है। और शाम के खाने की तैयारी ये चल रही है। आ, सारा कुछ तो हो ही गया है, बस शाम के खाने की तैयारी करनी थी। और गर्मी इतनी ज़्यादा रहती है कि हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने बताया उनके यहाँ अच्छा सा मौसम है, बारिश भी अच्छी हुई है। देखिए मेरे बहुत सारे जो मेरी जो सब्सक्राइबर है ना, मेरी बहनें, मेरे भाई लोग, उनकी शिकायत रहती है कि दीदी आप डेली व्लॉग नहीं डालते हो। तो देखिए मैं डेली व्लॉग भी कंटिन्यू करने की कोशिश कर रही हूँ, अब हो सकेगा तो प्रॉपर वीडियो जाएगा। तो आलू तो मैंने काट लिया है दोस्तों, और उसके बाद यहाँ पे टमाटर भी फ्रीज से निकाल के रख लिए हैं। लहसुन वगैरह मैंने छील के रखे थे, तो इधर खलबट्टे में लहसुन को मैं दरदरा कूट रही हूँ। एकदम से चिकना वाला नहीं बनाया मैंने, क्योंकि दरदरा ही मुझे चाहिए इस रेसिपी के लिए। उसके बाद प्याज वगैरह मैं यहाँ पे काट रही हूँ तड़के के लिए, और कुछ गरम मसाले खड़े वाले मैंने मंगाए। कुछ क्या जो साबुत मसाले होते हैं ना गरम, वो मैं इसमें एकदम साबुत डालने वाली हूँ, ना कि पीस करके, तो उससे गजब का टेस्ट आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। लेकिन रसोई में देखा तो डब्बे में तेल ख़त्म हो गया था, तो उसके बाद मैंने कहा चलो निकाल लेते हैं, क्योंकि यहीं पे मैं डब्बे का तेल हमेशा रखती हूँ। और किचन में इतना जगह नहीं है, तो डब्बे भी बड़े हैं तो फिर देखने में भी नहीं अच्छे लगते, इसलिए मैं इनको अलग से रखती हूँ, इनका डब्बा जो है। और इधर कढ़ाई को हमने चढ़ा दिया है गैस पे। कढ़ाई गर्म होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है सरसों का तेल। ये देखिए सोना और अभी दोनों भाई बहन का इधर चल रहा है खेल। अंधेरे में भी इनको चैन नहीं है, बाहर तो अंधेरा हो चुका है लेकिन अंदर लाइट है, तो इसलिए इनकी मस्ती चल रही है। तो बीच बीच में इन्हें भी देखना पड़ता है। तो बच्चों की कभी लड़ाई करते हैं तो कभी खेलते हैं आपस में, अभी कम नहीं है, वो भी बहुत झगड़े करते हैं अपनी बहनों से। उसके बाद दोस्तों मैंने जीरा और प्याज और साबुत वाले जो मसाले होते हैं खड़े, वो मैंने डाल दिया है। ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है जो मैंने डाल दिया है, इनको अच्छे से भून लिया है। और भूनने के बाद दोस्तों मैं इसमें डाल रही हूँ आलू।
आ, मसाले जो होते हैं ना वो सब्ज़ी वाले वो मैं डालूँगी पर बहुत कम डालूँगी क्योंकि जो साबुत मसाले पड़े हैं ना यही काफ़ी है। अगर नहीं डालना है तो मत डालिए, ऐसे ही ज़बरदस्त बनने वाली है। बिरयानी टाइप की तहरी मैं बना रही हूँ दोस्तों, हमारी भाषा में तो हम इसे तहरी ही कहते हैं। बिरयानी थोड़ी सी इससे अलग हो जाती है, बाकी सारी चीज़ें तो सेम ही रहती है। टमाटर भी मैंने डाल दिया, चार से पाँच टमाटर काट के मैंने डाल दिया है दोस्तों, क्योंकि टमाटर फ्रीज में थे, दो तीन टमाटर ख़राब हो चुके थे, रखे ही रखे। तो मैंने कहा जितने टमाटर है आज इसको मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो बस दोस्तों मैंने तड़का तो लगा दिया है तहरी के लिए और पानी वगैरह डाल दिया है। तड़का लगाने के बाद आलू और टमाटर भूनने के बाद जितने पानी की ज़रूरत है उतनी मैंने डाल दिया है पानी। और इधर मैं निकाल ली हूँ चावल, और ये चावल हमारे घर का है तो कुछ जैसे होता है जो मिलता है ना हमें राशन, उसका चावल तो थोड़ा सा अजीब रहता है, वो चावल अच्छा कम लगता है खाने में। तो घर का चावल है तो इसलिए इसको मैं बना रही हूँ आज। और घर का भी हमारा चावल ख़त्म हो गया तो अब हमें लेना पड़ेगा या फिर अभी पूरे शायद एक महीने लग जाए राशन मिलने में। उसके बाद दोस्तों ये देखिए अच्छी सी उबाल आ चुकी थी, दो तीन उबाल, क्योंकि आलू थोड़े से मोटे हैं तो इनको पकने के लिए रखना होता है। दो से तीन उबाले आने तक छोड़ देना चाहिए तो आलू जो है वो नरम हो जाते हैं। फिर उसके बाद मैंने चावल डाल दिए हैं, नमक वगैरह मिलाने के बाद बिल्कुल धीमी आंच पे तहरी रख दिया है बनने के लिए। इधर मैंने छोटे से भगोने में रखा हुआ है दूध उबलने के लिए और इधर ये मैंने कटोरी में ले लिया है अरारोट। बगल की कटोरी में मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स निकाल के रखे हैं, तो ये मैं बना रही हूँ मेवे वाले दूध। तो ये मेवे वाले दूध ना बच्चों को नहीं पसंद आते हैं, मतलब मेवे वाले दूध तो छोड़िए, मेवे का कुछ भी उनको पसंद नहीं आता। खीर सेवई जो भी चीज़ें घर में बन जाती है तो फिर ये बिल्कुल नहीं खाते हैं। तो मैं मेरे लिए बना रही थी और मैंने सोचा थोड़ा बहुत ये लोग भी खा लेंगी, थोड़ा सा इसलिए बढ़ा दिया है। बाद में ये भगोना ही छोटा पड़ रहा था क्योंकि इसमें आधा दूध और पानी मतलब दोनों चीज़ें बराबर रखनी होती है, तो जिसकी वजह से बड़ा बर्तन मुझे <laughs> फिर बाद में लेना था। और बना तो रही हूँ दोस्तों सबके लिए, लेकिन इनको खाना नहीं है बच्चों को। जो इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह पड़े होते हैं वो निकाल निकाल के पूरे घर में थूक देती हैं और मक्खी और फिर चींटियाँ लगने लगती हैं। बिल्कुल एक भी दाना नहीं खाती हैं मेवे का। तो जैसे खीर सेवई वगैरह मुझे बनानी होती है ना, मैं सिंपल से बनाती हूँ। और ये ड्राई फ्रूट्स मेरे घर में काफ़ी पुराने रखे हैं, होली का पूरा त्यौहार छः सात महीने का चला गया है तब का ये रखा हुआ है और पूरा ख़राब हो जाएगा, तो मैंने कहा इसे यूज़ ही कर लेती हूँ। इधर हमारी तहरी धीमी आंच पे आराम से पक करके तैयार हो चुकी है और दूध वाले जो मेवे वाले दूध थे वो भी बन गया। तो आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए।
शाम को खाना पीना खाने के बाद दोस्तों अभी ये हो रहा है मॉर्निंग का टाइम, वापस से फिर से मैं किचन में आ गई हूँ। तो यहाँ पे कटहल रखा हुआ है। ये कटहल दो दिनों का हो गया है, दो तीन दिन पहले मैंने बनाए थे तो सारे कटहल हमने काट के एक साथ रख दिए थे, क्योंकि पूरा कटहल हमारे यहाँ पेड़ से आता है तो फिर काट के आधा रख देती तो ख़राब हो जाता है, इसलिए मैंने फ्रीज में साफ़ करके रख दिया था। अभी बॉयल करने के लिए मैंने रख दिया। इधर बन रही है चाय, सुबह की चाय बन रही है और कल की बची हुई है तहरी बनी हुई बची हुई है जो नाश्ते में हम लोग खाएंगे और बच्चों को भी दे देंगे। तो चाय तो इधर मैं सबके लिए निकाल रही हूँ दोस्तों, और साइड में मैंने कटोरी में चम्मच लगा के तहरी भी दे दी है। तो चाय और तहरी हो जाएगी और तहरी भी ख़त्म हो जाएगी। थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, कभी कम बना लो शाम को तो फिर कोई ना कोई मांग पड़ता है घर का, तो फिर बड़ा अजीब सा लगता है, और जब कभी ज़्यादा बना लो तो बच जाता है तो भी बुरा लगता है। तो इसलिए सुबह हम लोगों ने सोचा ख़त्म कर, मतलब हम औरतों के साथ यही दिक्कत होती है दोस्तों कि अगर रसोई में खाना पड़ कम पड़ गया तो खुद को बनाने के, खुद के लिए अगर कम पड़ गया है तो फिर हम हरगिज़ नहीं बना सकते हैं, लेकिन किसी के लिए अगर कम पड़ गया है तो फिर सारा कुछ छोड़ के हम उनके लिए बनाएंगे। मेरे ख्याल से सबके साथ यही दिक्कत होती है।
तो दोस्तों अभी सुबह के बज गए हैं साढ़े आठ और अभी अभी देखिए मैं नहा के आ गई हूँ, थोड़ी सी मैं तैयार भी हो गई हूँ नहाने के बाद। और आज मैंने धुले हैं बाल और आज है दिन बुधवार दोस्तों। आज जो है वो वीडियो जाएगा मेरा ब्लाउज़ कलेक्शन का, कल ये वाला ब्लॉग आप लोग देखेंगे। तो बाल मैंने धो लिए क्योंकि मुझे बाल में लगानी है लाल वाली मेहंदी, वो भी वीडियो मैं रिकॉर्ड करूँगी, आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो वो तो आप सभी को देखने को मिलेंगे कल के व्लॉग में। और आज अभी देखिए मैं फिर से किचन किचन का ही कल शाम से दिखा रही हूँ क्योंकि बाहर का दिखाने का मौका ही नहीं मिला। अभी मैं बनाने जा रही हूँ दोस्तों katahal ka kopta, तो उसकी रेसिपी आप सभी के साथ शॉर्टकट में शेयर कर दूंगी, आप लोग देख लीजिएगा। और वीडियो जैसी भी लगे कमेंट बॉक्स में आप सभी कमेंट करने में बहुत कंजूसी करते हैं, तो प्लीज़ प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। और जो भाई बहन नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलो बातें नहीं करते हैं ज़्यादा, रसोई का काम शुरू करते हैं।
और अभी देखिए दोस्तों मैं आ चुकी हूँ वापस से। तो इधर कटहल जो है वो बॉयल हो चुका है, मैंने निकाल के कप का रख दिया था, ठंडा भी हो चुका है। तो ये है हमारे घर का बेसन जो मैंने बनवाए थे, इसे इसे भी काफ़ी टाइम हो गया, होली के करीब ही मैं बनवाई थी, लेकिन कुछ कोई चीज़ बनाने खाने का मन ही नहीं कर रहा था तो वैसा का वैसा रखा था। करीब तीन किलो के करीब मैंने बनवाया था। तो इसको मैं अभी छान रही हूँ और काफ़ी पुराना हो गया तो मैं देख रही थी कि इसमें कोई कीड़े मकोड़े तो नहीं है। जो काले वाले कीड़े होते हैं ना, एकदम पाई जिसे बोलते हैं, तो एक दो वो पड़ गए हैं, तो मैंने दोबारा से उसको छान लिया है। बाकी जितना बेसन रखा था ना, मैंने सोचा इसे भी छान लेती हूँ क्योंकि एक दो कीड़े मिल गए हैं तो अभी लगता है कि कहीं पूरे बेसन में कीड़े ना लग जाएँ, इसलिए मैंने पूरे बेसन को छान करके वापस से फिर भी फिर से उसी डब्बे में डाल दिया। डालने के बाद अब मैं इसको उठा करके रख दूंगी। इसको भी मैं किचन पे नहीं रखती हूँ, साइड में टाट पे ही रख देती हूँ। जो बड़े डब्बे होते हैं सामने रखने में थोड़े से अजीब लगते हैं। कटहल तो अच्छी तरह से ठंडा हो ही गया है, इसका जो बीज है उसको मैंने निकाल दिया है क्योंकि कोफ्ते बनाने हैं तो कोफ्ते के लिए फिर बीज को थोड़ा हटाना पड़ता है। अगर वैसी सब्जी बनती गरम मसाले के साथ तो फिर वो बीज उसमें रहता है तो अच्छा लगता है, लेकिन मैंने भी इनकी गुठलियाँ जितनी भी थी सारी निकाल दिए हैं। थोड़े से मैंने इसमें डाल दिए हैं आधे चम्मच हल्दी पाउडर और तीखा लाल मिर्च, नमक डाल दिया है, थोड़ी सी अजवाइन मैंने डाली है क्रश करके बस, इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं डाले हैं। अब मैंने उनको अच्छे से मैश कर लिया। मैश करने के बाद हम फ्राई करेंगे, क्योंकि कोफ्ता बनाओ तो फिर बिना फ्राई किए तो मज़ा ही नहीं आता है। इधर मैं मसाले गरम वाले पीस करके ली हूँ, साबुत मसाले थे, मैंने सिलबट्टे पे पीसा है और आधा चम्मच मैंने सब्जी मसाले लिए हैं जो घर में मैं डेली यूज़ करती हूँ। सारी चीज़ें मैंने मिक्स करके बिल्कुल तैयार करके रख दिया। अब मुझे कोफ्ते निकालने हैं और सब्जी में तड़का लगाना है बस। तो इधर तेल भी हो गया, सरसों के तेल में ही मैं फ्राई कर रही हूँ कोफ्ता, क्योंकि सरसों का तेल अभी हमारे यहाँ है तो फिर उसी को यूज़ कर लेते हैं। रिफाइंड वगैरह फिर पूड़ियाँ तलने के लिए हम यूज़ कर लेते हैं। कभी-कभी सरसों के तेल में भी पूड़ियाँ बन जाती है। और हमारे यहाँ सब्जी वगैरह के लिए सरसों का तेल ही हमेशा यूज़ किया जाता है। आप लोग पूछते हो हमेशा सब्जी पीले वाला, पीले वाला ही तेल आप यूज़ करते हो, तो ये सरसों का तेल होता है। तो हमारे यहाँ मतलब हमारे मुंह यही लगा है, जो रिफाइंड वगैरह में मीठे तेल में हम कभी तड़का लगाते हैं तो ऐसा लगता है कि आज हमें वो टेस्ट ही नहीं मिला खाने का जो हाँ रोज़ मिलता है। तो इसीलिए सरसों का तेल ही हम लोग यूज़ करते हैं दोस्तों। कितना भी महंगा हो या फिर दुकान से कितना भी मंगवाना पड़े, पर वही हम मंगवाएंगे, घूम फिर कर सरसों के तेल पे ही जाएंगे। तो इधर एक घन मैंने निकाल लिया है और हाथ से थोड़ा सा एकदम हलवाई टाइप में, जैसे एकदम कैसे भी टेढ़ा मेढ़ा बना के रखते हैं ना हलवाई लोग शादी ब्याह में, वैसा वाला। तो मैंने थोड़ा सा बस दबा दिया है हाथों से ताकि अंदर तक अच्छे से हो जाए। और तड़का लगाने के लिए बस वही मैंने साबुत मसाले और तेज पत्ता, लहसुन, प्याज और फिर गरम मसाले, टमाटर तो मैंने कल तहरी में यूज़ कर लिए थे पूरे। जब टमाटर था तो मेरा ऐसा कुछ बनाने का मन ही नहीं किया, जब टमाटर ख़त्म हो गया तो आज मुझे पछताना पड़ा था कि काश मैं कल पूरा टमाटर तहरी में ना डाल देती, जानबूझ करके कुछ बता लेती, तो आज मुझे पछताना पड़ा था दोस्तों। लेकिन फिर भी जैसे तैसे बन गया। रोटियां बना लेते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं।
आ रहे हैं थोड़ी देर बाद, आ रहे हैं, आ रहे हैं। तो दोस्तों अभी सुबह बोलने जा रही थी, शाम के साढ़े छः बज गए हैं और अभी मैं आ गई हूँ छत पे कपड़े वगैरह उतारने के लिए। जो कपड़े छत पे पड़े वो उतार लेते हैं। और आज का वीडियो जो है दोस्तों वो लंबा हो रहा है, तो वीडियो का एंड करेंगे। मिलेंगे आप सभी को अपने कल के नए वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जो भाई बहन नए हैं चैनल को प्लीज़ प्लीज़ आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। चलिए दोस्तों बाय बाय, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।